Hello everyone, welcome to my channel Learn With Fayeja. आज का हमारा टॉपिक रहेगा थायराइड पे, जो कि फीमेल को मेजरली मेन से ज़्यादा थायराइड का प्रॉब्लम रहता है। तो आ, ये जो Thyroid disease है उसके बारे में आज हम डिटेल में स्टडी करेंगे कि उसके जो सिम्टम्स है, Causes है, किसके कारण हो रहा है और कौन-कौन से थायराइड के टाइप है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। थायराइड के जो टाइप्स है कि कौन-कौन से डिजीजेस हो रहे हैं थायराइड से। hyperthyroidism, उसमें है Graves’ disease, then hypothyroidism, उसमें आएगा goitre, Hashimoto's thyroiditis, then cretinism, third one is thyroid nodules and the fourth is thyroid cancer. तो ये जो सारे टॉपिक्स है वो आज हम कवर करेंगे हमारे VIDEO LECTURE में। तो आप लास्ट तक बने रहें जिससे कि आपको आ, ये जो सारे बेसिक टॉपिक्स है वो आपको क्लियर हो जाएंगे। तो सबसे पहले हम hyperthyroidism के बारे में देखते हैं कि hyperthyroidism, हाइपर मतलब क्या कि ज़्यादा। अगर हाइपर मतलब ज़्यादा हो रहा है तो थायरॉयडिज्म यानी कि thyroid hormones जो क्रिएट कर रहा है वो, तो मेक मोर हॉर्मोन्स। तो क्या hyperthyroidism में क्या होगा कि हमारी बॉडी में से जो थायराइड के हार्मोन रिलीज़ हो रहे हैं तो वो ज़्यादातर मात्रा में रिलीज़ होते हैं, होंगे। तो hypothyroidism is more common in women and those people who older than sixties. अगर आ, ये जो प्रॉब्लम है वो मोस्टली वुमन में होती है एंड सिक्सटी अबाउट जो भी पीपल्स है उसमें होती है। When the thyroid gland too much make high thyroid hormone is called hyperthyroidism. अगर हमारी जो थायराइड ग्लैंड है वो जो हार्मोन रिलीज कर रही है तो वो ज़्यादातर मात्रा में रिलीज करेगी तो हमें hyperthyroidism होगा। तो hyperthyroidism के कौन-कौन से सिम्टम्स रहेंगे? Weight loss despite and increase appetite. अगर ज़्यादातर वेट लॉस हो रहा है तो वेट लॉस के कारण भूख भी ज़्यादा लगती है, इरेगुलर हार्ट बीट रहती है, then infertility रहती है मेन एंड वुमन में। मोस्टली ये जो डिजीज़ है वो वुमन में होता है तो वुमन में इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम रहती है। नर्वसनेस, then irritability, जो पेशेंट है वो इरिटेट रहेगा। Then trouble in sleeping, तो नींद आने में भी आपको ट्रबल रहती है। तो ये जो सारे सिम्टम्स है वो hyperthyroidism के हैं। और फटीग यानी कि थकान लगना। दूसरे कौन से सिम्टम्स है? सेकी हैंड्स। आप अगर आप अगर आपके हाथ जो है वो कंपिंग पोजीशन में रहते हैं, मसल में वीकनेस रहती है, स्वेटिंग और trouble to rate heating, frequent bowel movement, जो हमारी बोवेल की मूवमेंट है वो इरिटेबिलिटी ज़्यादा हो जाती है। Now hyperthyroidism के Causes के बारे में देखें तो कौन के Causes के कारण hyperthyroidism रहता है? तो Graves’ disease, Over reactive of thyroid nodules, जो थायराइड की जो गांठें हैं, नोड्यूल्स मीन्स मीन्स गांठ है, अगर वो गांठें हैं तो वो ओवर रिएक्ट हो जाती है, तो उस कंडीशन में भी hyperthyroidism होगा। Inflammation of thyroid gland, thyroid जो ग्लैंड है उसमें इन्फ्लेमेशन हो जाता है तो उस कंडीशन में भी होगा। Taking too much of iodine, अगर आप सॉल्ट ज़्यादातर मात्रा में ले रहे हैं तब भी आपको hyperthyroidism हो सकता है। And then taking too much thyroid hormone medicine, अगर आप हार्मोनल जो मेडिसिन है थायराइड की वो ले रहे हैं तो उस कंडीशन में भी आपको hyperthyroidism हो सकता है। तो हमने आ, देखा कि जो Graves’ disease है उसके कारण hyperthyroidism होता है। अब ये जो Graves’ disease है वो है क्या? तो Graves’ disease जो है वो एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स है जो कि over react of thyroid hormone and hyperthyroidism. जो हाइपरथायरॉयड जो हमारा thyroid hormone है वो ओवर रिएक्ट हो जाता है तो उस कंडीशन में Graves’ disease होता है। अगर आपको इसकी डिटेल रिव्यू चाहिए तो मैं नेक्स्ट वीडियो में इसकी डिटेल जो रिव्यू है डिजीज़ की, Graves’ disease की, वो मैं कवर करने वाली हूँ, तो आप आ, मेरा जो ये वीडियो है वो ज़रूर से देखें। वीडियो के बीच में मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमारा एक एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी का कोर्स है जो कि हमारे मोबाइल एप्लीकेशन पे अवेलेबल है, जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो आपको मैं हमारा मेडिसिन कोर्स परचेज़ करना है तो आप वहाँ से जाके हमारे मेडिसिन कोर्स को परचेज़ कर सकते हैं। Then हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे हम आते हैं hypothyroidism. तो hypothyroidism क्या है? वो एक डिसऑर्डर्स है, also called under reactive and early mild hypothyroidism. तो इसे क्या कहते हैं? हाइपर तो हमने देखा, हाइपर मीन्स ज़्यादा, अब हाइपो है, हाइपो मीन्स एक जो रेंज है उसे आ, उसके अंदर होना, तो ये ओवर रिएक्टिव हो रही है, वो अंडर एक्टिव हो रही है, तो ये उसका जो रिलीज है वो कम करती है। When the thyroid gland doesn't make enough thyroid hormone is called hypothyroidism. Hypothyroidism का मतलब क्या है कि वो जो हार्मोन रिलीज करता है वो कम करता है, यानी कि जो thyroid hormone है वो थायराइड ग्लैंड के ग्लैंड में से प्रॉपर जितना हार्मोन चाहिए उतना हार्मोन रिलीज नहीं कर रहा है, तो उस कंडीशन में hypothyroidism होगा। Hypothyroidism that isn't treated, वो ट्रीट नहीं हो सकता है, लेकिन उसके रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स है लाइक हाई कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम हो सकती है, हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो सकती है, तो ये जो सारी प्रॉब्लम्स है वो hypothyroidism से होगी। कौन कौन से सिम्टम्स हैं? तो फटीग रहेगा, वेट गेन, डिप्रेशन रहेगा पेशेंट को, कॉन्स्टिपेशन रहता है, ड्राई स्किन रहती है, हेयर थिनिंग रहते हैं, जो हेयर लॉस होती है ट्रीटमेंट से, तो ये जो सारी प्रॉब्लम्स है, सिम्टम्स है वो hypothyroidism से रहते हैं। वीकनेस रहती है बॉडी में, फीलिंग कोल्ड, जो बॉडी बॉडी में वीकनेस रहती है तो होम्योस्टेसिस प्रॉपर मेंटेन नहीं होगा। अगर होम्योस्टेसिस मेंटेन नहीं हो रहा है तो बॉडी एक हमारी जो बॉडी है वो कोल्ड फील करेगी, तो प्रॉपर जो एनवायरनमेंट है वो फील नहीं करती है।
स्लो हार्ट रेट रहती है बॉडी में, मेंस्ट्रुअल चेंजेस रहते हैं, इनफर्टिलिटी, प्रेगनेंसी विद अनेमिया, जो बेबी है प्रेगनेंसी में तो उसको एनीमिया होने के चांसेस रहते हैं। नाउ कौन कौन से Causes है hypothyroidism के? hypothyroidism के Causes है अगर सर्टेन मेडिकेशन, यानी कि आप थायराइड जो हार्मोन की मेडिसिन है वो ले रहे हैं तो उससे भी आपको hypothyroidism होता है। आयोडीन डेफिशिएंसी, प्रॉपर अमाउंट में अगर आप सॉल्ट कंज्यूम नहीं कर रहे हैं तो आपको आयोडीन डेफिशिएंसी होगी। Hashimoto's thyroiditis, radioactive iodine treatment, thyroid surgery, then radiation therapy. तो ये जो थेरापी के कारण हमें hypothyroidism हो सकता है। Then uh, इसमें hypothyroidism में फर्स्ट है Goiter. तो Goiter में क्या होता है, हम हमें uh, पता है कि जो Goiter है, जो डिजीज़ है Goiter, वो उसमें जो थ्रोट का जो पोर्शन है वो एनलार्ज हो जाता है। अब अब जो थ्रोट का जो पोर्शन है उसके फ्रंट साइड ट्रेकिया में हमारी थायराइड ग्लैंड है। तो goitre is associate with hyper and hypothyroidism, दोनों कंडीशन में Goiter हो सकता है। अगर आपको hypothyroidism है या फिर hyperthyroidism है तो दोनों ही कंडीशन में आपको Goiter हो सकता है। एनलार्जमेंट ऑफ थायराइड ग्लैंड, जो जो कि थायराइड ग्लैंड जो है उसके जो कोलॉइडल सेल है, फॉलिकुलर जो सेल है, उस उसमें एनलार्जमेंट हो जाता हो जाता है। Goitre is noticeable tightness in throat and difficult to swallowing. अगर यहाँ पे हम देखें तो ये जो पूरा पोर्शन है थ्रोट का वो पोर्शन स्वेलो हो गया है यहाँ पे। तो ये एक नोटिसेबल है कि वो जो डिजीज़ है हम उसे देख सकते हैं कि ये जो पेशेंट है वो Goiter से सफ़र कर रहा है। Hashimoto's thyroiditis, तो इस कंडीशन में क्या होगा, it is an auto immune disease. Auto immune disease है तो यानी कि हमारी uh, जो बॉडी में जो न्यूट्रिटिव जो है, जो हार्मोन्स है, जो भी एजेंट है वो प्रॉपर तरीके से डिजीज़ के सामने रिएक्ट नहीं कर पा रहे हैं। अगर रिएक्ट नहीं पर, कर पा रहे हैं तो उससे आ, जो बाहर से जो डिजीज़ आ रहे हैं वो उसको कोज करेंगे। Not make to enough thyroid hormone can cause Hashimoto's thyroiditis. अगर प्रॉपर अमाउंट में थायराइड के जो हार्मोन है वो रिलीज़ नहीं हो रहे हैं तो उससे भी हैशिमोटोस जो थायराइडाइटिस है वो होता है। Then no cure for Hashimoto's thyroiditis. Hashimoto's जो थायराइडाइटिस है वो क्योर नहीं हो सकता है, लेकिन can be replace thyroid hormone with certain medication. अगर हम मेडिकेशन ले रहे हैं तो उससे जो thyroid hormone है उसका रेगुलेशन होगा एंड रिस्टोर होगा, तो उस कंडीशन में आ, ये जो है उसका लेवल मेंटेन रहता है।
Cretinism. Cretinism क्या है? Cretinism भी एक hypothyroidism का पार्ट है। Cretinism is a severe deficiency of thyroid hormone in newborns. जो न्यूबॉर्न्स बेबी होते हैं उसमें जो थायराइड की प्रॉब्लम होती है उसे हम Cretinism कहते हैं। Cretinism is a child with severe hypothyroidism present at the birth. जब भी बर्थ होता है तो उस कंडी उस दरमियान, उस टाइम के दरमियान Cretinism होता है। It causes impaired neurological function. तो इसकी जो इम्पैक्ट है, जो इसकी जो इफेक्ट है वो कहाँ होगी? तो न्यूरोलॉजिकल जो फंक्शंस है, जो न्यूरॉन रिलेटेड जो फंक्शंस हो रहे हैं उसमें होगी। स्टूडेंट ग्रोथ, ग्रोथ में फ़र्क दिखेगा। फिजिकल डिफॉर्मिटीज़, फिजिकल कंडीशन, यानी कि अगर यहाँ पे हम देखें तो ये जो फेस है पूरा पाउच फेस का हो गया है, तो पूरा ये जो फेस है वो फूल गया है, तो इस कंडीशन में भी वो हमें नोटिसेबल रहेगा। Then thyroid nodules. Thyroid nodules में क्या होता है? नोड्यूल्स मीन्स गांठ है। अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ ये नोटिसेबल एरिया है, यहाँ पे एक गांठ है जिसे हम Thyroid nodules कहते हैं। Thyroid nodules are lumps that occurs in the thyroid gland in the front of your throat. हमारा जो थ्रोट का पोजीशन है वहाँ पे आ, ये जो नोड्यूल्स है वो अकर्स कर रहा है, शो कर रहा है। तो ये किसके कारण हो रहा है? हमारी बॉडी में आयोडीन डेफिशिएंसी है तो उसके कारण ये होता है। नोड्यूल्स में नो सिम्टम्स, नोड्यूल्स के कोई सिम्टम्स नहीं होते हैं, लेकिन आ, हमें हमारे जो नेक के जो नेक का जो पार्ट है वहाँ पे बम्प लाइक फील होगा। Then thyroid cancer. Thyroid cancer means कि हमारी जो थायराइड ग्लैंड है वहाँ पे कैंसर जो सेल है वो म्यूटेटेड हो रहे हैं, सेल जो उसका शेप है वो चेंज हो रहा है। कहाँ पे? थायराइड ग्लैंड में। May cause by inherited genetic syndrome and iodine deficiency. तो ये किसके कारण होते हैं? तो हमें आयोडीन डेफिशिएंसी है या फिर जेनेटिक जो सिंड्रोम्स है इनहेरिटेड, तो उसके कारण भी हमें हो सकता है। जो क्रोमोसोमल सिंड्रोम्स है उसके कारण हमें Thyroid cancer हो सकता है। May classified in four types. अब ये जो Thyroid cancer है वो फोर टाइप्स में क्लासिफाइड है। पहला है papillary thyroid cancer, then follicular thyroid cancer, उसके बाद है medullary cancer and then anaplastic thyroid cancer. तो ये जो सारे टाइप्स है वो एक Thyroid cancer के टाइप है। इसके बारे में भी हम डिटेल में जो है टॉपिक कवर करेंगे। ये जो सारे डिजीजेस है लाइक hyperthyroidism, hypothyroidism है, Goiter है, Hashimoto's disease है, Cretinism है, तो उसके बारे में उसकी जो ट्रीटमेंट है और डायग्नोसिस जो है वो हम नेक्स्ट VIDEO LECTURE में कवर करने वाले हैं। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो आपको ये वीडियो भी अच्छा लगेगा, तो आप ये मेरा वीडियो ज़रूर से देखें। ऐसे ही रिव्यूज़ और डिसऑर्डर्स के बारे में आप, अगर आपको जानकारी चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching my video.